गाईज क्या आप भी अपने फ्रेंड के साथ बॉक्सिंग करके उसकी नानिया देलाना चाहते हैं हाँ तो गाईज आज आप इन गैजेट्स को देखने के बाद कुछ ऐसा ही कर पाएंगे क्योंकि आज आप मिलेंगे इन बॉक्सिंग गलव से और फिर ये फाइटिंग रोबोट्स तो वाकाई में अमेजिंग रहेंगे और अगर आप भी ऐसे ही धासो वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को कर लीजेगा सब्सक्राइब और हाँ इन सारी गैजेट्स के लिंक आपको मिलेंगे वीडियो की डिस्क्रिप्शन पर चलिए गाइस तो फिर लड़ते जगरते हम देख लेते इस वीडियो को दोस्तों रियल लाइफ में बॉक्सिंग करना बिलुकुल भी आसान नहीं है लेकिन फिर भी अगर आप जॉन सीना बनकर अपने दोस्तों के साथ बॉक्सिंग फाइट करके उन्हें दिन में तारे दिखाना चाते हैं तो फिर आप ट्राइ कर सकते हैं सूपर कूल और इंटर्टेनिंग गैजेट को दरसल ये एक पंचिंग मसीन होती है जिससे आप इसे अपने हाथों में पकड़ कर ओपोनेंट पर टार्गेट करना होता है इसे एक पंच बाहर निकल जाता है और ओपोनेंट को हिट करेगा सेम यही गैजेट सामने वाले के पास भी होता है जिससे वो आपको हिट करेगा में इसे एक अच्छा खासा कॉंपटेशन स्टार्ट हो जाता है इस वाले गैजेट के साथ वही हमारे स्मार्टफोन से भी कनेक्ट रहता है जिसमें दोनों के हेल्थ बार रहती हैं और यह हिट करने से कम भी होती है और आप इसे प्लेयर को नक आउट कर पाएंगे दोस्तों अगर आप भी पिलो फाइटिंग करते करते बोर हो चुके हैं तो यह गैजेट आपके फन के लिए बड़ा ही मज़ेदार रहने वाला है और हाँ आपको यह गैजेट कैसा लगा मुझे कमेट करके जरूर बताएगा और पसंद आया हूँ तो गैज एक लाइक भी जरूर कीचेगा नमबर टू रोबो कॉमबेट गैज अगर आप भी बोर हो चुके हैं वीडियो गेम्स पर फाइटिंग गेम्स खेल खेल कर तो अब आप ले आईए इस RC फाइटिंग रोबोर्स को अपने घर पर क्योंकि यह आपके वीडियो गेम्स से कई जादा मज़ेदार होने वाले हैं क्योंकि इसके हर एक रोबो पर अपनी परसनल स्किल्स और अपने मूब्स होते हैं जिने हम डे बाइडे अपग्रेड कर सकते हैं वहीं इसके बॉटम साइट पर टैर्स होते हैं और उनकी ग्रिपिंग फाइटिंग के दौरन काफी अच्छी होती है जिसे कि यह रोबोर्स डिस बैलन्स नहीं होते इसके कंट्रोलर्स और अबिल्टीज रहती हैं हमारे स्मार्टफोन पर और अपनी स्किल्स से आप अपने ओपोनेंट को नाक आउट कर देंगे इन बॉक्सिंग रोबोर्स के अपने आपको सैमुराइज वर्जन भी मिल जाएंगे इनके हैंड्स पर ब्लेड्स और कई सारे कूल स्टफ्स अटेज करके आप फाइट कर सकते हैं फाइनली ये बॉक्सिंग रोबोर्ट लिटरली हमारे इंटर्टेन्मेंट के लिए बिलकुल ही परफेक्ट रहेंगे और हाँ गाइस इन्हें बहुत ही अफोर्डवल प्राइस के साथ आप Amazon.in से परचेज भी कर लेंगे तो फिर गाइस मज़ा आया ना तो वीडियो को लाइक भी मार दीजेगा दोस्तों टेबल टैनिस से लेकर टेबल सौकर तक आजकर लोग सबी खेलना पसंद कर रहे है और इंडिया में भी सौकर का क्रेज बढ़ता ही जा रहा है और इसलिए आज हम मिलेंगे इन रोबो सौकर से दसल इसमें चोटे चोटे रोबोर्स के साथ में बॉल होती है और इनके कंट्रोलर्स रहते हैं हमारे स्मार्टफोन पर वहीं ये गेम ऑनलाइन और आफलाइन दोनों ही प्लैटफॉर्म पर चलता है लेकिन इन रोबोर्स को आप सबसे ज़ादा तब इन्जॉय कर पाएंगे जब आप इनके सामने होंगे means आप इने आफलाइन खेल लाए होंगे क्योंकि सौकर गेम के अपने अलग-अलग टैक्टिक्स होते हैं जिसे ये और भी ज़ादा मज़ेदार होंगे नमबर फोर डीजी आई रोबो मास्टर S1 गाईज हम आपने जानते हैं कि डीजी आई ने अपने स्मार्ट ड्रोन और नेक्स लेवल गैजेट्स के चलते मार्केट में धूम मचा रखी है और आज हम देखेंगे इस डीजी आई की तरफ से आने वाले रोबो मास्टर S1 रोबोट को गाईज इस रोबोट अपने आप में मैसिव है जो कि हाईली कस्टमाइजेबल है और प्रोग्रामेबल रोबोट है जिसे किड्स इसे enjoy भी करेंगे और smartly इसे कुछ सीखेंगे भी गाईज इस रोबोट के हर एक पार्ट डिटैचबल है और इसमें आपको modifications के कई सारे options मिल जाते हैं वहीं गाईज ये रोबोट connect हो जाता है हमारे smartphone से फिर इसकी app के चलते आप इसे control कर पाएंगे साथ ही programming से लेकर और भी कई advanced features available होंगे इसकी application पर अब गाईज अगर हम नजर डालें इसके design और looks पर तो इसका design warrior track की तरह होता है और इसके front में blaster लगा होता है और गाईज normal wheel की place पर omnidirectional wheels होते हैं जिससे आप इसे किसी भी angle में rotate करा सकते हैं अब गाईज अगर हम बात करें additional support की तो इसमें आप गो 1080p resolution का low latency camera मिल जाता है जो कि all time active रहता है overall गाईज ये high tech robot हमारे लिए काफी मज़ेदार रहेगा और हम इसके साथ काफी अच्छे अच्छे fun कर पाएंगे तो फिर गाईज अगर आप भी एक धासू robot purchase करना चाहते हैं तो ये आपके लिए best option रहेगा तो चलिए गाईज अब हम finally मिलते हैं GIO battle bots से जो कि most advanced FPS battle bots में से एक है और ये robot भी आपके लिए एक brand new experience रहेगा क्योंकि ये robot auto scan कर लेता है अपने environment को जिसी के simply enemies को identify करके track करने में माहिर है और इसके सारे ही visuals आपको मिल जाएंगे अपने smartphone पर वह इसके top पर firing gears लगे होते हैं और इन gears को operate करने के लिए आपके controllers रहेंगे आपके smartphone पर वह इसके multi-dersonal wheels इसके movements को और भी smooth बनाते हैं और हम battle की दोरान इसकी invisible powers का use भी कर पाएंगे मतलब कि हर robots की अपनी अलग strength, power और ability रहती है overall guys अगर आप भी एक virtual battle robot championship करना चाते हैं अपने friend के साथ तो फिर ये FPS suiting robots आपके लिए एक और perfect option रहेंगे हाँ तो guys अब आप मुझे बताईगा आपको इन सारी gadgets में कौन सा वाला सबसे ज़ादा पसंद आया और इन सारी की purchase link आपको मिल जाएंगे वीडियो के description पर so guys आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों मीद करते हैं आपको मारा ये वीडियो ज़रूर पसंद आगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले गंटे को भी ज़रूर दबा लीजेगा ताकि आपको मिलते रहे कि हमारी हर latest वीडियो के latest update सो गाइस मिलता हूँ आपको अपनी नेक्स वीडियो में कुछ और नहीं दासू गैजेट्स के साथ तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल लखेगा टेक केर बाई